Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग जानेंगे C I T S documents verification आज जो करवाए हैं तो उनका क्या क्या आज documents verification करने में लगा, कौन कौन से documents जान लगे हैं, इस वीडियो में ये जानेंगे। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन से documents लेकर के जानी है और कौन से documents वहाँ पे लग रहा है। कुछ कैंडिडेट थे जिन्होंने आज जा कर के प्रोविजनल एडमिशन ले लिए documents verification करा करके। जैसा कि आप देखेंगे तो इसका वेबसाइट पे इन्होंने अपडेट कर दिया है कि जो जिनको सीटें अलॉट हो गई है, क्लियर है, वो प्रोविजनल एडमिशन ले सकते हैं। Documents verification nearest N में 26 तारीख से 28 तारीख तक एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर बात किया जाए तो आप देख सकते हैं बताया गया है if allot take a print out allotment order and visit nearest NSTI provisional admission with a all original documents verification. सभी को documents verification लेकर के जाना है और क्या करना है, एडमिशन लेना है। अब देख, अब यहाँ पे बात किया जाए तो ये आपके कॉलेज अलॉटमेंट लेटर है, यहाँ पे आपका नाम रहेगा, ठीक है, रोल नंबर आपका रहेगा, नेम रहेगा, ट्रेड का, कॉलेज कौन सा मिला है ये रहेगा, डेट ऑफ बर्थ रहेगा, documents verification आप देख सकते हैं, प्रोविजनल documents एकेडमिक जो है documents verification E W S इनका जो है documents verification हो गया। तो documents verification में क्या-क्या लगा आ, वो यहाँ पे आपको जानना होगा। तो जो हमने बताया था मैट्रिक का मार्कशीट लग रहा है, आईटीआई का लग रहा है, आधार कार्ड लग रहा है, फ़ोटो लग रहा है, ठीक है, और मेडिकल नहीं लग रहा है। अगर जो लोग नियरेस्ट में जा रहे हैं तो वो मेडिकल उनका वहाँ पे नहीं लग पा रहा है, ठीक है। और एडमिट कार्ड आप ले लीजिएगा जिमा में और फ़ोटो ले लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जो है जब आपका documents verified हो जाएगा, देखो यहाँ पे इन्होंने लिखा है ना documents वेरीफाई, इनका documents verification हो गया। तो जब documents verification होगा तो यही आपका लेटर रहेगा, इसी पे आपको साइन मोहर कर दिया जाएगा। आप देख सकते हैं आज के डेट में साइन एंड मोहर किया हुआ है। तो ये आपका क्या रहा, ये लेटर आप ले करके रखिएगा, ये आपका provisional and documents verification letter है, ठीक है। तो कल आप लोग जाइएगा तो सेम ऐसा ही लेटर आपको मिलेगा और हड़बड़ाने की बात नहीं है। आज तो भीड़ भाड़ कम था लेकिन कल भीड़ ज़्यादा रहेगा, तो अपना सवेरे जाइए और अच्छे से documents verification करवाइए। Thank you.